दोस्तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा एग्रिकल्चर सेक्टर के टोप 10 एरिया के बारे में जिसके अंदर आप अच्छी से कमाई कर सकते हैं मेरे बहुत से साथी जो हैं वो ये सवाल पूछते हैं कि भाया हमें एग्रिकल्चर में आना है हमें फार्मिंग करना है तो हम कौन से सेक्टर को चीज़ करें कि उसके अंदर हमें अच्छी कमाई हो सके तो आज मैंने आपके लिए एग्रिकल्चर को दस भागों में डिवाइड कर लिया है और हर भाग के बारे में बताऊंगा कि किसके अंदर कहां पे मुनाफ़ा है और क्या उसकी लिमिटेशन्स हैं तो इससे आपको ये अंदाजा हो जाएगा कि आपको कौन से अरिया में घुसना है हमारे जो यंगस्टर्स हैं जो अभी खेती करनी शुरू कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो सबसे जुरूरी है और जो लोग केवल मातर टेडिशनल खेती में घुसे हुए हैं उनको भी वहां से निकल कर इस वीडियो को देखके थोड़ा विचार करना चाहिए कि हमें कौन से एरिया के अंदर ज्यादा कमाई हो सकती है और ज्यादा काम्याबी जो है वो मिल सकती है तो दोस्तों आपको मैं बता दूँ कि मैंने दसमे नंबर पर रखा है स्पाइस फार्मिंग यानि मसाला की खेती मसाला के अंदर आपका इलाइची की खेती भी आ जाती है लोंग की आ जाती है काली मिर्च आयाता है जाय वित्री जाय फल आयाता है और भी बहुत से मसाले हैं जिनके उपर हमने और लेडी वीडियो बना रखी है और उसके थमनेल कुछ ऐसे हैं जो आ वाइस्टर मश्रूम, मश्रूम की खेती जो है, इसके अंदर एक चीज ये है, कि ये पूरे साल चलता है, मसाला की खेती की जब हम बात कर रहे तें, तो वहाँ पर ये है, कि वह कुछ एरिया के अंदर होता है, हलांकि मसालों का रेट बहुत अच्छा है, इंटरनेशनल मार् सिल्क की साड़ियां बहुत महंगी आती हैं बवजारें मिलती हैं लेकिन उनके रेट बहुत हैं यह टैडिशनल सी खेती है और आज के वक्त में इसकी जो प्रोडिक्शन है वो कम होने लगी है लेकिन इसके रएट जो हैं वो दिनो दिन बढ़ते जा रही हैं तो ऐसे में अगर आप शहद के लिए भी करते हैं, मधमक्यों के जहर को इकठा करने के लिए भी करते हैं, अगर आप वैक्स के लिए भी करते हैं, रोल जैली के लिए भी करते हैं, अगर आप पोलन ग्रेंज को इकठा करने के लिए भी करते हैं, तो जाएए और आप बी कीपिंग जो है, उसकी फार्मिंग शुरू कर दीजिए इसके बाद आता है मेडिसिनल हर्ब एंड अरोमेटिक प्लांट ये जो है ना ये बाबा राम देव के फेमस होने के साथ साथ फेमस होते जा रहा है आज के टाइम में एग्रिकल्चर के दुनिया में जो हमारे इलाके हैं जैसे उत्राखंड का इलाका या फिर उत्राखंड के साथ लगता उत्रपरदेश का इलाका या फिर हम देखें कि पंजाब का जो पहड़ी इलाका है थोड़ा एरिया जो हिमाचल के आसपस लग जाता है या हिमाचल का अलाका जमुक्षमीर का अलाका यहां पर बहुत बड़ी संख्या में जो है मेडिसिनल एंड अरोमेटिक प्लांट की खेती हो सकती है और इसके अंदर बहुत अच्छी कमाई है इसी के साथ आप एक्वा कल्चर के अंदर जा सकते हैं और एक्वा में तो हमारा हाल ये है कि आप चाहे क्रैब फार्मिंग ले लीजिए चाहे श्रिम फार्मिंग ले लीजिए श्रिम का तो हमारा खुद का प्लांट है उसको भी आपने देखा होगा वीडियो में इसी के साथ आप लोग चाहे फिश फार्मिंग ले लीजिए इन चीजों के अंदर आप एक चीज नोट करेंगे कि एकवा के अंदर जितनी डिमांड भारत की है भारत खुद की डिमांड भी पूरी नहीं कर पा रहा है इतना बड़ा सक्टर है ये इतना बड़ा सक्टर है कि आज के वक्त में सरकारें 50-50-60% सबसीडी दे रही है ताकि एकवा की जो डिमांड है वो पूरी हो सके तो आप ये भी कर सकते हैं इसी के साथ होर्टी कल्चर और फ्लोरी कल्चर के अंदर जा सकते हैं यानि की बागवानी और फूलों की खेती के बीच में और मैंने इनको ज्वाइंट इसलिए बताया है कि अगर आप बाग लगाते हैं और अकेले बाग के अंदर आप कमाई सोचते हैं तो नहीं होने वाली कभी होगी, कभी कम होगी लेकिन अगर आप बाग भी लगाते हैं और उसके बीच में अच्छा डिस्टंस मेंटेन करके जो आपने रखा होता है बाग की बीच में उसके अंदर अगर आप फ्लोरी कल्चर भी करते हैं तो इससे पॉलिनेशन बढ़ता है इससे फूल की खेती भी साथ में हो जाती है आप पूरे साल अगर केवल मातर गुलाब के फूलों की और मेरी गोल्ड यानि गैंदे के फूलों की खेती करते हैं तो भी बहुत अच्छे इंकम जो है वो कर सकते हैं पॉल्ट्री फार्मिंग चाहे डक फार्मिंग है चाहे मुर्गा पालन है ये सब जो है इसके अंदर या क्विल फार्मिंग है इसमें आप देखेंगे कि ट्रकी की भी फार्मिंग आ जाती है ये सब फार्मिंग जो है पॉल्ट्री के अंदर आती है और पॉल्ट्री की दुनिया का एक अलग ही वेबसाइट है और जिसके अंदर बहुत मोटी कमाई होती है अब बात आती है औ तो ओργ siguiनिक के सेक्टर में दो सेक्टर हैं एक और्गिनिक लाइव स्टोक जिसके लिए मैंने वीडियो बनायी थी अब लोग पूछते है अर्गिनिक लाइव स्टोक क्या होता है तो वह देख लीजिएगा और एक है ओर्गैनिक फर्म me इसको समझीएगा और इसके बाद में भारत का वो सेक्टर, दुनिया का वो सेक्टर जिसके अंदर सबसे बड़ी कमाई हो सकती है, जिसके अंदर सबसे ज़्यदा प्रोफिट है, काम्याबी है और लंबा चलने वाला है वो है डेरी फार्मिंग अब आप कहेंगे कि क्या डेरी फार्मिंग में अच्छी कमाई होती है तो आप लोगों को बता दू अगर भारत को 10 लिटर दूद चाहिए तो यहां पर प्रोडक्शन केवल मातर 6 और 7 लिटर दूद की होती है तो बाकी दूद आता कहां से है और इसे के साथ भारत दुनिया का सबसे बड़ा मिल्क प्रोडक्शन करने वाला कंट्री भी है तो ऐसे में आपको केवल काम करना है डिमांड पूरी करने है और इसे के साथ साथ दूद जो दूद वाले को बेचते हो आप उससे थोड़ा निकल लिए और सर्विस भी खुद प्रोवाइड करवानी शुरू कीजिए अगर डेरी के अंदर कमाई ना हो तो मुझे बताईएगा डेरी सेक्टर भारत का सबसे बड़ा सेक्टर है और आज के वक्त में बताया ये भी जाता है कि जैसे जैसे लोग खानों को लेकर अवेर हो रहे हैं वो खाने को लेकर पैसे का नहीं सोसते कि कितना खर्च होता है वैसे वैसे मिल्क की जो डिमांड है वो और बढ़ने वाली है इसके अंदर कमाई और बढ़ने वाली है प्रोफिट और होने वाला है तो आप डेरी की दुनिया में भी कदम रख सकते हैं खेर दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी कुमेंट स्ट्रेक्शन में जरूर बताएं और मुझे उमीद है कि ये सब सुनने के बाद और उसके बाद हमारे चैनल पे जाके हर सेक्टर की वीडियो को एकस्प्लोर करने के बाद आपको ये नोलिज मिल जाएगी कि आपको करना क्या है कर देखते रहें ये ABC इंडिया